हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 6.7। इस एक्सरसाइज में हमारे पास क्या रहेगा, दो फंक्शन रहेंगे, एक फंक्शन u है एक v है। अब इन दो फंक्शन की इंटीग्रेशन करनी है विद रिस्पेक्ट टू x, मतलब ये भी x का फंक्शन है, इसमें भी आपको x दिखेगा, इसमें भी आपको x दिखेगा, जैसे sine x, cos x, tan x ऐसे दिख जाएंगे। तो हम इसको कैसे करेंगे, अब डायरेक्ट तो हम कर नहीं सकते इंटीग्रेट, तो हमें एक रूल बताया है, वो कैसे होता है, उसको हम बोलते हैं इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, कि दो पार्ट बना के इंटीग्रेट करेंगे। पहले क्या करना होता है, जो फर्स्ट फंक्शन जिसको भी आप फर्स्ट मानते हैं, सबसे पहले तो आपको फंक्शन चूज़ करना है। आपको सपोज दो फंक्शन दिए, मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, एक फंक्शन दिया है साइन एक्स, दूसरा दिया है साइन इनवर्स एक्स, ये दो फंक्शन है। अब मुझे पता है कि इसमें कौन सा रूल लगेगा, ये वाला रूल लगेगा जो मैं आज बता रही हूँ, लेकिन मुझे अब ये नहीं पता चल रहा मैं किसको यू मानूँ किसको वी मानूँ, क्योंकि यू और वी से पूरा क्वेश्चन चेंज हो जाएगा आपका। आंसर तभी ठीक आएगा जब आपने यू और वी ठीक चूज़ किए हैं। तो अब मुझे कैसे पता चलेगा कैसे चूज़ करना है, तो उसके लिए आपके पास एक रूल है, उसको हम बोलते हैं आई लेट, आई लेट रूल। देखिए आई का मतलब इनवर्स, एल का मतलब जिसमें लॉग हो, एल ओ जी लिखा जाए जिस क्वेश्चन में वो, ए का मतलब एल्जेब्राइक, एल्जेब्राइक का मतलब x, x square, x cube, x raise to power minus four, ऐसे एक्स की कोई भी पावर हो उसको बोल देते हैं एल्जेब्राइक। नेक्स्ट ट्रिग्नोमेट्री का ये तो आपको पता ही है, sine, cos, then tan, cot, cosecant और सीकेंट, ये आ जाए। एक्सपोनेंशियल मतलब ई की पावर में कुछ आ जाए। तो आपको चूज़ कैसे करना है, जो ये हमारे पास रूल है इसमें फर्स्ट फंक्शन यू होता है, सेकंड फंक्शन वी होता है। तो हम लिखते कैसे हैं, पहले first function as it is, integration of second minus पूरे की इंटीग्रेशन, किसकी, इस ब्रैकेट की। ये ब्रैकेट क्या है देखते हैं। पहले तो u का डिफ्रेंसिएशन, v की इंटीग्रेशन, पहले ये निकाल के फिर इस पूरे की इंटीग्रेशन करनी है। तो देखिए अब u और v अगर मैंने गलत चूज़ कर लिया तो अंदर u आ गया और बाहर v, तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा वहीं पे। तो अब चूज़ किससे करेंगे हम, इनसे। U चूज़ करना है हमें। अगर हमने एक u चूज़ कर लिया तो वी तो हमें अपने आप ही पता चल जाएगा। दो फंक्शन थे, sine x, sine inverse x, जैसे अभी मैंने एग्जाम्पल लिया था। अब अगर इसमें मुझे u पता चल जाए ये है तो ऑब्वियसली ये क्या है, v है। तो चूज़ कैसे करना है, इनसे चूज़ करना है। देखिए अब ये क्वेश्चन लिखा था, मैंने चेक किया, इसमें सबसे पहले हम किसको देते हैं प्रेफरेंस, इनवर्स को, कि अगर क्वेश्चन में कहीं पे भी इनवर्स दिख जाए तो उसको नंबर वन दे देना है, मतलब वही आपका क्या बन जाएगा, फर्स्ट फंक्शन यू बन जाएगा। अगर इनवर्स नहीं दिखे क्वेश्चन में तो अगर लॉग हो तो उसको फर्स्ट मानना है, एल्जेब्राइक हो तो फिर उसको मानेंगे, ये इनकी ऑर्डर चलेगा। अब क्वेश्चन में डिस्कस कर लेते हैं। हमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट दिया है, integration of x cos square x d x is equals to, तो देखिए अब one upon cos square x है ना ये वाली टर्म, तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, सीकेंट स्क्वायर एक्स। अब दो दिख गए मुझे फॉर्मूला, वो सॉरी दो फंक्शन किसके हैं, एक्स के, ये भी एक्स का फंक्शन है, दूसरा भी एक्स का फंक्शन है।
तो अब देखिए हम इसी रूल का यूज़ करते हैं, क्वेश्चन में मैच करते हैं। क्या इस क्वेश्चन में इन्वर्स है? कहीं पे भी नहीं है। Then log है? नहीं है। एल्जेब्राइक मतलब एक्स, एक्स की power one two three four ऐसे है, है मुझे मिल गया यहाँ पे। ट्रिग्नोमेट्री देखिए बाद में आ रहा है ना, पहले कौन आ रहा है? एक्स आ रहा है। तो फर्स्ट फंक्शन कौन बनेगा? एक्स, सेकंड कौन बन जाएगा? जो भी बचा हुआ है। इसका मतलब ये क्या है यू, ये क्या है वी। तो अब आप इसमें लगा देंगे अपना formula, integration of x secant square x d x लिखा है और हमें ये फॉर्मूला पता है, तो ये बन गया है हमारा यू, ये है वी। इस फॉर्मूला में पुट कर दें इसको, तो क्या आ जाएगा? X integration of secant square x d x minus integration of d x by d x integration of secant square x d x. तो पहले ये अंदर का सॉल्व करना है, फिर उस पूरे का क्या करना है? इंटीग्रेशन। तो देखिए ये क्या जाएगा, एक्स सीकेंट स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा? टेन एक्स। अब ये क्या जाएगा, d x by d x is one, integration of secant square x is tan x d x. अब आप इसका इंटीग्रेशन मैंने आपको एक बार पहले ही बताया था, मैं दोबारा बता देती हूँ। टेन का मतलब क्या होता है? कॉस अपॉन साइन। मैं इस माइनस साइन को भी अंदर लेके आ गई हूँ, तो माइनस अंदर आ गया तो बाहर क्या हो जाएगा? प्लस। अब इसमें कॉस एक्स को you put कर दे, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आ जाएगा? Minus secant x d x d u. तो ऊपर वाला तो क्या बन गया पूरा डी यू, नीचे वाला क्या बन गया यू. ये देखिए यहाँ पे रख दिया है। तो इसका इंटीग्रेशन हमें पता ही है क्या होता है, लॉग you. अब वैल्यू आप पुट कर दे यू की, तो आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड का third part, x square secant square x. तो पहले तो मैं सीकेंट स्क्वायर एक्स को लिख सकती हूँ one minus cos two x, ये फॉर्मूला होता है, ये लिख दिया। अब इस एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई कर दो अंदर, एक बार वन के पास, एक बार कॉस टू के पास, तो ये बन गई टर्म। अब इंटीग्रेशन इनकी अलग अलग कर दो, एक बार एक्स स्क्वायर की आ जाएगी, फिर एक बार इस पूरी टर्म की आ जाएगी। तो देखिए अब दो बन गए क्वेश्चन, इसका तो आंसर डायरेक्ट हमें पता चल गया है। अब इसको सॉल्व करना है, तो इसको सॉल्व करने के लिए आप क्या करेंगे, देखिए आप ना इसको पहले एक अलग से उतार लें एक जगह पे कि मुझे ये सॉल्व करना है। एक साथ चलाएंगे तो ये मिक्स हो जाएगा। इसको अलग से सॉल्व करके फिर वापस आंसर ला के यहाँ पे पुट कर देंगे। इसको सॉल्व करना है, फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन फिर से चूज करना है, तो क्या लगाएंगे, आईलेट रूल। तो एल्जेब्राइक पहले आ रहा है, मतलब एक्स पहले आ रहा है ट्रिग्नोमेट्री से, तो पहले एक्स को दे देंगे नंबर, फिर ट्रिग्नोमेट्री को। अब देखिए फिर से रूल लगा दिया, आप स्क्रीन पे चेक करते रहें। ये रूल लगाया तो देखिए अभी टू से टू कैंसिल, तो मेरे पास ये क्या बच गई पीछे वाली term, minus integration of x sine two x d x. ये तो फिर से बन गया क्या क्वेश्चन, एक इंटीग्रेशन आ गई फिर से एक्स की और दूसरा भी फंक्शन एक्स का है, तो ये क्वेश्चन के अंदर दूसरा क्वेश्चन बन गया अब। तो अब इसका आंसर निकालोगे आप। इसका आंसर कैसे निकालना है, ये अलग से निकाल के दिखा दिया मैंने। First function second function solve किया, ये आंसर आ गया। अब ये आंसर जाके कहाँ रखेंगे, जहाँ से हमने सॉल्व करना शुरू किया था, यहाँ पे जाके रख देंगे। जैसे ये आंसर आ गया, अब ये कहाँ से उठाया था, ये हमने यहाँ से लिया था, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा। तो फाइनली हमारा जो क्वेश्चन है ऊपर से वो सॉल्व हो जाएगा। बाकी इसके बिल्कुल सेम है, ऐसे ही क्वेश्चंस आप खुद ट्राई करें।